आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। क्या करेंगे आप जब रक्षक ही भक्षक बन जाएं? sumedh singh saini, जिनकी एक समय पंजाब पुलिस में तूती बोलती थी, आज पुलिस से ही भागे भागे फिर रहे हैं। अब ये क्या इशू है? देखिए, मैंने केपीएस गिल की बायोग्राफी रिव्यू की है, आप देख लीजिएगा। वो उस समय पंजाब के नाइनटीन एटीज़ में पंजाब के dgp थे और पंजाब में इंसर्जेंसी को खत्म करने का बहुत बड़ा श्रेय उनको दिया जाता है। देखो क्या होता है ना कि नाइनटीन एटीज़ में जब खालिस्तानी मूवमेंट जो था अपने पीक पे था, ऑपरेशन ब्लू स्टार हुआ, फिर ऑपरेशन थंडर थंडरबोल्ट हुआ, वो सब कवर्ड है। तो उस समय आतंकवाद पंजाब में पीक पे था, तो पुलिस वालों को, ऐसे सख्त पुलिस वालों को तैनात किया गया जो इस चीजों को हैंडल कर सके। अब एक तबका ये बोलता है कि जो पुलिस वालों ने किया बिल्कुल सही है, क्योंकि अभी पंजाब में स्टेबिलिटी है, तो स्टेबिलिटी लाने में sumedh singh saini, केपीएस गिल जैसे अफसरों का बहुत बड़ा हाथ है। sumedh singh saini उस समय एसएसपी थे, इनको फुल हैंड दिया गया था कि आपको जो करना है करो। केपीएस गिल ने इनको पूरा दिया गया था कि आप करो स्टेबिलिटी लाने के लिए। दूसरा ये है, इनकी तारीफ भी बहुत करते हैं, उतना ही इनका क्रिटिसिज्म होता है, पुलिस वालों का क्रिटिसिज्म भी उतना ही होता है, क्योंकि इन्होंने भयानक ह्यूमन राइट्स वायलेशन किए। उन लोगों को भी पकड़ के इन्होंने टॉर्चर किया जिनका कोई भी लेना देना था ही नहीं आतंकवाद से, जिससे ये आतंकवाद और ज्यादा, मतलब और ज्यादा गुस्सा आई। उसी एक केस में आरोपी हैं sumedh singh saini. इनका career at the same time शानदार रहा है और फिर एट द सेम टाइम, मतलब एक तरफ शानदार और बहुत विवादों भरा भी रहा है। और अब sumedh singh saini फरार हो गए हैं क्योंकि गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है, तो दाल में कुछ काला है। तो जब से फरार हुए हैं तब से मीडिया उसको कवर कर रहा है। तो आज हम sumedh singh saini की केस फाइल देखेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इंस्टा पे मैं आ गया हूं, आप मुझे फॉलो करिए। साथ ही साथ UPSC के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, आप StudyIQ का ऐप डाउनलोड करके अवेल कर सकते हैं। दस हजार दो सौ सब्सक्राइबर है मेरे टेलीग्राम चैनल पे, यही चैनल ज्वाइन करिए। तो पंजाब के former director general of police, inspector general, director general of police, ये पुलिस की सबसे बड़ी पोस्ट होती है, वो जो है इस समय फरार हैं। जेड प्लस सिक्योरिटी मिली थी दोस्तों इनको, जेड प्लस, उसके बावजूद फरार हो गए। क्यों फरार है? क्योंकि उनतालीस साल पुराना केस है। उन्नीस सौ इक्यानवे में, नाइनटीन नाइंटी वन में जूनियर इंजीनियर बलवंत सिंह मुल्तानी को इन्होंने, इनके ऊपर आरोप है कि एबडक्ट किया, टॉर्चर किया और मार दिया, डिसअपियर कर दिया इनकी बॉडी को। अब दोस्तों पुलिस रिकॉर्ड के हिसाब से बलवंत सिंह मुल्तानी अभी तक फरार है, लेकिन बलवंत सिंह मुल्तानी के भाई जो हैं और इनके जो वकील हैं इनके फैमिली के, प्रदीप विर्क, उनका कहना है कि इसमें धारा तीन सौ दो लगी हुई है इनके ऊपर, सुमेध सिंह के ऊपर, और ये पूरी तरीके से आरोपी हैं। अब sumedh singh saini के साथ दो और पुलिस वाले आरोपी हैं, लेकिन दे टर्न अप्रूवर्स।
भाई देखो, जब गलत होता है ना इंसान, पता होता है कि मैं बचने वाला नहीं हूं, सत्य परेशान हो सकता है, पराजित नहीं हो सकता। तो सुमेध सिंह सैनी के साथ जो दो पुलिस वाले थे उन्होंने अब साथ देना शुरू कर दिया है, वो सुमेध सिंह सैनी के खिलाफ हो गए हैं और कोर्ट में गवाही वो इनके खिलाफ, वो अब मान रहे हैं कि सुमेध सिंह सैनी के कहने पर ही एबडक्ट, टॉर्चर और डिसअपियर किया गया। दोस्तों ये केस जो है ये 6 मई को खोल दिया गया और तब से लेकर अभी तक सुमेध सिंह सैनी पे गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। अब दोस्तों हुआ क्या है, ये गए एंटिसिपेटरी बेल लेने, अग्रिम जमानत लेने। एंटिसिपेटरी बेल आपको पता ही है क्या होती है कि अगर आपको लग रहा है कि आप गिरफ्तार होंगे, आप एंटिसिपेटरी बेल के लिए अप्लाई कर दीजिए, आपको बेल मिल जाएगी। लेकिन कोर्ट ने इनको बेल देने से मना कर दिया। 1 सितंबर को जो निचली कोर्ट है, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज सेशन जज ऑफ मोहाली, उन्होंने इनकी एंटिसिपेटरी बेल को ही खारिज कर दिया कि इनको बेल तो देनी ही नहीं है। उसके बाद ये Haryana, Punjab and Haryana high court गए, जज ने इनकी सुन, इनकी सुनवाई करने से ही मना कर दिया। अब अगली जो सुनवाई है वो 7 सितंबर को है, लेकिन अब गिरफ्तारी की जो इनके ऊपर तलवार है वो लटक रही थी। और उसके बाद यह भी 3-4 दिन पहले जैसे ही जज ने सुनने से मना किया, ये फरार हो गए और अभी तक इनका कोई अता पता है ही नहीं कि कहां है। सुमेध सिंह सैनी सैनी ये भी चा, चाह रहे थे कि सीबीआई को केस जो है वो ना सौंपा जाए, सीबीआई को केस जो है बिल्कुल भी ना सौंपा जाए। लेकिन जब ये होता हुआ दिखाई दिया और इनकी बेल को खारिज कर दिया गया, बेल को खारिज मतलब क्या है, आप गिरफ्तार होंगे। तो जब बेल को खारिज, तब से ये फरार हैं। अब पुलिस जो है वो जगह जगह छापा मार रही, 60 से ज्यादा पुलिसकर्मी इनके घर पे तैनात थे, लॉकडाउन में फरार हो गए। अब वही प्रदीप विर्क का कहना है कि लॉकडाउन में फरार हुए हैं, कोर्ट ने इनकी बेल को खारिज किया है, इनको तो गिरफ्तार होना था, इन्होंने तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट मार दिया। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट आपको पता ही है ना क्या होता है, दो तरीके के कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होते हैं। देखिए कितनी नई नई चीजें आपको पता चल रही है इस लेक्चर में। एक होता है आपका क्रिमिनल कंटेम्प्ट और एक होता है आपका सिविल कंटेम्प्ट। ठीक है, अगर आप किसी भी डिसीजन को मानने से मना कर रहे हो, नहीं मान रहे हो आप डिसीजन, वो सिविल कंटेम्प्ट हो गया। और अगर आप कुछ बहुत अभद्र टिप्पणी कर रहे हो, वो क्रिमिनल हो गया। जैसे अभी जैसे अभी प्रशांत भूषण के ऊपर जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट आता है, 1 रुपए का फाइन उनको भरना है खाली। तो एक तरीके से तरीके से आप कह सकते हैं कि प्रशांत भूषण की काफी हद तक जीत हो गई है। एनीवे, वो एक अलग टॉपिक है, लेकिन ये तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो गया क्योंकि कोर्ट के डिसीजन को ही नहीं मान रही है और तब से फरार है।
अब दोस्तों sumedh Singh Saini के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। sumedh Singh Saini जो है वो 1982 के बैच के इंडियन पुलिस ऑफिसर है, आईपीएस, इंडियन पुलिस सर्विस, तभी तो डीजीपी बने ये। आईपीएस है 1982 बैच के, retired director general of police है, चेयरमैन रह चुके हैं पंजाब पब्लिक हाउसिंग कॉर्पोरेशन के 30 जून 2018 में। 36 साल इन्होंने सर्विस को दिए, 36 साल। अब यही मैंने बताया ना कि एक तरफ sumedh Singh Saini जो है वो 1980s में ये पंजाब में थे, केपीएस गिल के अंडर काम कर रहे थे, और इनको एक फ्री हैंड दिया गया था कि इंसर्जेंसी को खत्म करने के लिए आपको जो करना है आप करिए। एक तरफ तो इनकी बहुत लोग बढ़ाई करते हैं, लेकिन दूसरी तरफ ये इनके ऊपर आरोप लगता रहता है कि इन्होंने अपने पूरे करियर में ह्यूमन राइट्स वायलेशन किए हैं, इन्होंने लोगों को टॉर्चर किया, बच्चों को टॉर्चर किया। जब ये SSP, senior superintendent of police थे पंजाब के 5 डिस्ट्रिक्ट इंक्लूडिंग चंडीगढ़, तब इन्होंने भयंकर ह्यूमन राइट वायलेशन किए हैं, लोगों को टॉर्चर किया है। और उसी में ही एक मामला आ गया है बलवंत सिंह मुल्तानी का। 2012 में शिरोमणि अकाली दल बीजेपी की सरकार थी, आपको पता ही है। वहां पे प्रकाश सिंह बादल ने इनको डीजीपी अपॉइंट किया था और काफी ज्यादा अपरोर हुआ था, बहुत गुस्साए भी तो लोग कि इनको क्यों आप डीजीपी बना रहे हो। यहां तक दोस्तों ये जो sumedh Singh Saini थे 54 साल के थे उस समय और अभी 62 साल के हैं। तो Saini was the youngest DGP in the country उस समय, जब 2012 में इनको डीजीपी बनाया गया था पंजाब का। तो लोगों का बहुत ज्यादा गुस्सा भी था कि आप ऐसे कैसे कर रहे हो, आपको ये नहीं करना चाहिए। तो फाइनली इनको हटाया गया, ये प्रेशर में आए, सरकार प्रेशर में आए और इनको हटाया। अब दोस्तों हम देखते हैं कि इनके ऊपर केसेस क्या हैं। ये थोड़ा सा ऊपर चला गया है, आई एम रियली सॉरी। जिस केस में ये बुक हुए हैं वो है मुल्तानी, बलवंत सिंह मुल्तानी का केस। बलवंत सिंह मुल्तानी की बात करें तो ये बेसिकली IAS ऑफिसर डीएस मुल्तानी के बेटे थे। उस समय बलवंत सिंह मुल्तानी 25 साल के थे, जूनियर इंजीनियर थे, Chandigarh industrial and tourism development corporation में काम कर रहे थे। क्या हुआ था कि उस समय सुमेध सिंह के ऊपर हमला हुआ था, है ना, सुमेध सिंह के ऊपर हमला हुआ था और बहुत सारे लोगों को उठाया गया था कि आपका हमले, हमले में कनेक्शन हो सकता है, टेररिस्ट अटैक था ये। मैंने बताया ना उस समय जो इंसर्जेंसी थी नाइनटीन एटीज, नाइनटीन नाइंटीज में काफी ज्यादा थी पंजाब में। तो उसमें बलवंत सिंह मुल्तानी थे और इनके ऊपर आरोप ये लगा कि तुम भी शामिल हो इस हमले में। अब बलवंत सिंह मुल्तानी के ऊपर तो यह आरोप था, इनको टॉर्चर किया गया। अब पुलिस का यह कहना है कि ये तो भाग गए, लेकिन यहां पे लोगों का और जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनका यह कहना है कि बाकायदा बलवंत सिंह मुल्तानी को एबडक्ट किया, टॉर्चर किया और इनकी बॉडी को ही डिसअपियर कर दिया। यह आरोप है इनके ऊपर और इसके लिए इन्होंने सारे डॉक्यूमेंट्स जाली बनवाए ताकि बलवंत सिंह मुल्तानी को फंसाया जा सके।
और गलत तरीके से दिखाया कि he has been absconding from police custody. Police custody दी गई दी गई थी ना इनको, ये चीज है। अब दोस्तों जब ये घटना हुई तो इनकी फैमिली का, मुल्तानी की फैमिली का मूड खराब हो गया। उन्होंने ये बोला कि सब कुछ सुमेध सिंह सैनी के ही कहने पे हुआ है, सुमेध सिंह सैनी ने ही इनको ब्रूटल टॉर्चर किया है। ये मामला कोर्ट में गया। Punjab and Haryana high court ने यह बोला 5 अक्टूबर 2007 को कि सीबीआई अब इसकी जांच करेगी, यानी कि ये मुल्तानी केस अब सीबीआई को सौंप दिया गया। 2 जुलाई 2008 में सीबीआई ने सैनी और उस समय के जो चंडीगढ़ के डीएसपी थे बलदेव सिंह सैनी और उस समय के जो एसआई थे उनको भी बुक किया, ठीक है। Various sections including kidnapping with intention to murder इनको बुक किया गया। अब बलवंत सिंह मुल्तानी के जो भाई हैं उन्होंने बोला, पलविंदर सिंह मुल्तानी, उन्होंने बोला कि और लोगों को उठाया गया था यहां पे, सुमेध सिंह सैनी ने और लोगों को उठाया और उनको टॉर्चर किया गया बाकायदा। तो ये आरोप जो है वो इनके ऊपर लगाए गए, समझ गए। तो मैंने बताया ना कि सीबीआई ने 2008 में एफआईआर जो है, सीबीआई की ये वाली जो पूरी एफआईआर थी, इसको सुप्रीम कोर्ट ने क्वैश कर दिया था। क्यों क्वैश किया था? क्योंकि अकाली गवर्नमेंट जो थी उन्होंने सुमेध सिंह सैनी को बहुत डिफेंड किया था, इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने 2008 में एफआईआर को क्वैश कर दिया। तो यहां पे क्या हुआ, 6 मई को दोबारा एफआईआर दाखिल की गई मातौर पुलिस स्टेशन मोहाली में। मुल्तानी के जो भाई थे पलविंदर सिंह मुल्तानी, उन्होंने ये बोला कि सीबीआई की जो एफआईआर है क्वैश कर दी थी ना, अभी मैंने बताया सब केस कवर, I hope आपको क्लियर हो गया होगा। टेक्निकल ग्राउंड्स पे ये क्वैश की गई थी, तो दोबारा प्रोसीडिंग स्टार्ट हो सकती है। जब टेक्निकल ग्राउंड पे एफआईआर जो है वो क्वैश की जाती है तो हम बिल्कुल दोबारा प्रोसीडिंग जो है वो स्टार्ट कर सकते हैं। ये तो एक केस था, और भी केसेस इनके ऊपर लादे गए हैं। सेम टू सेम एक ऐसे ही उन्नीस सौ चौरानवे में लुधियाना से तीन आदमियों को उठाया गया मार्च उन्नीस सौ चौरानवे में, Vinod Kumar, brother in law Ashok Kumar और ड्राइवर मुख्तियार सिंह, और इन तीनों को भी एबडक्ट किया गया, इलीगली डिटेन किया गया और इनकी बॉडी को गायब कर दिया गया, ऐसा फैमिली का मानना है। सैनी और तीन और पुलिस वाले, और जिसमें से दो रिटायर हो गए हैं और एक सर्व कर रहा है अभी तक, इनके ऊपर यह आरोप लगा कि इन्होंने मर्डर किया और सीबीआई ने फाइनली 20 साल बाद चार्जशीट जो है वो दाखिल की। 23 साल हो गए हैं दोस्तों, 23 साल तक विनोद की जो मां है जो 2017 में मर गई, जिनकी उम्र 102 साल की थी, उन्होंने इस लीगल बैटल को लड़ा। आप समझ रहे हैं? तो इनका जो करियर है वो काफी कंट्रोवर्शियल कंट्रोवर्शियल रहा है। एबडक्शन और बॉडी को डिसअपियर करना, इस तरीके के आरोप इनके ऊपर लगते रहे हैं। सिमिलरली 2007 में जब ये विजिलेंस ब्यूरो चीफ थे तब इन्होंने फॉर्मर डीजीपी एस एस विर्क को बुक कर लिया। जो इनकी एसेट है वो डिसप्रोपोर्शनेट है, बहुत सारा पैसा इन्होंने कमा के रखा हुआ, और बाद में इस एफआईआर को क्वैश किया गया। मोहाली कोर्ट ने, स्पेशल कोर्ट इन मोहाली ने एफआईआर को ही कैंसिल कर दिया। तो आप देख सकते हैं कि इनका जो करियर है वो बहुत ज्यादा, मतलब काफी कंट्रोवर्शियल रहा है अगर sumedh singh saini की बात करें तो। फिलहाल ये लेक्चर था, आई होप आपको पसंद आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.